Welcome students, आज हम पढ़ेंगे एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक जिसका नाम है Threads. यहाँ पे हम थ्रेड का कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे और उसके बाद देखेंगे इसकी टाइप्स क्या क्या होते हैं और इसके अंदर क्या होता है। तो चलिए अब हम आपको आपके दिमाग में दो अलग अलग चीज़ें जो हैं जो एक होने वाली हैं वो उसको हम अलग अलग पहले से ही कर देते हैं। वो ये है कि प्रोसेस और थ्रेड दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। ये हम अभी से बोल रहे हैं, हमारी पहली लाइन भी यही है और इस टॉपिक की अंत की लाइन भी यही होगी कि हमारे प्रोसेस और थ्रेड दोनों अलग अलग चीजें हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे। जब आप बात करते हैं ट्रेडिशनल Operating System की, जिसमें क्या होता था कि हर एक प्रोसेस के लिए उसका हर एक प्रोसेस का एक एड्रेस स्पेस होता था और उसके लिए कंट्रोल करने के लिए एक सिंगल थ्रेड होता था। ये डेफिनेशन भी कुछ ऐसी लग रही है कि प्रोसेस की डेफिनेशन है, लेकिन इस सिचुएशन को जरा समझें। यहाँ पे आप ऐसी कुछ बात होने वाली है जो कि आपको समझ में आ जाएगी। जैसे कि मान लीजिए ये तो प्रोसेस की डेफिनेशन मैं बता रहा हूँ, लेकिन इसी के अंदर अगर मैं एक थोड़ा सा ट्विस्ट ला दूं, वो ये कि यहाँ पे मल्टीपल Threads भी पॉसिबल हैं सेम एड्रेस स्पेस पे। मतलब वन ऑन वन मैपिंग तो है ही है कि एक थ्रेड पे एक एड्रेस स्पेस, लेकिन यह भी हो सकता है कि मैनी ऑन वन मैपिंग हो जाए, मतलब मल्टीपल Threads जो कि कंट्रोल के हैं वो सेम एड्रेस स्पेस को पॉइंट आउट कर रहे हैं, और इसको हम पैरेलल प्रोसेसिंग के अंदर भी काउंट करते हैं और ये अलग अलग प्रोसेस के लिए हो सकता है। मतलब दो चीजें हैं जो आपको समझनी है। नंबर एक पे जो है वो ये कि प्रोसेस और थ्रेड दोनों अलग अलग चीजें होती हैं। नंबर दो पे आता है वो ये कि थ्रेड जो है वो एक या एक से अधिक भी हो सकते हैं किसी भी एक पर्टिकुलर एड्रेस स्पेस के लिए। अब देखिए, आपको अगर मैं मल्टीपल थ्रेड का डायग्राम दिखाऊं तो मल्टीपल थ्रेड और सिंगल थ्रेड का डायग्राम आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे। आप देखेंगे यहाँ पे मैंने एक ऐसा ऐसा अजीब सा स्नेक जैसा बनाया है, उसको बोला मैंने थ्रेड। थ्रेड जो है वो तागा जो होता है उस तरह से बनाया इसको समझाने के लिए, और कोई बात नहीं है, दिखता ऐसा नहीं है। थ्रेड के पास एक आप देखेंगे कि कोड सेक्शन है, डेटा सेक्शन है, फाइल है, रजिस्टर्स है, स्टैक है, और वहीं दूसरी तरफ बहुत सारे स्टैक हैं, बहुत सारे रजिस्टर हैं, बहुत सारा डेटा, फाइल सब कुछ है, उसके मल्टीपल Threads हैं। तो इस बात को समझते हैं। यहाँ पे दो तरह के Threads होते हैं। थ्रेड जो है कभी कभी लाइट वेट प्रोसेस भी कहा जाता है उनको, और ये एक बड़ा ही बेसिक यूनिट होता है सीपीयू यूटिलाइजेशन का, जिसके अंदर थ्रेड की आईडी होती है, प्रोग्राम काउंटर होता है, रजिस्टर सेट होता है और स्टैक होता है। ये क्या करते हैं कि ये सारे के सारे जो है ना दूसरे थ्रेड की बिलोंगिंग्स को, मतलब किसी भी सेम प्रोसेस के दूसरे थ्रेड जो हो उससे क्या करते हैं, सारा का सारा डेटा ट्रांसफर चलता रहता है, इनकी शेयरिंग चलती रहती है। मतलब कोडिंग सेक्शन, डेटा सेक्शन और Operating System के और दूसरे भी जो रिसोर्सेज हैं जैसे कि ओपन फाइल्स या सिग्नल्स हुए, वो सारे भी आपस में क्या रखते हैं, शेयर करके रखते हैं।
जबकि वहीं हैवी वेट प्रोसेस जो है या ट्रेडिशनल प्रोसेस जिसे हम कहते हैं वो क्या है, सिंगल थ्रेड से कंट्रोल होती है। मैं आपको एक बार बताऊं इसका, ये दोनों एग्जाम्पल जो है उनको ध्यान से देखिए। ये जो मल्टीपल थ्रेड है ये नए ज़माने का है और ये जो सिंगल थ्रेड है इसको ट्रेडिशनल बोला जाता है। ट्रेडिशनल में क्या होता था कि एक एड्रेस स्पेस उसकी एक थ्रेड, एक एड्रेस। तो आप सोचिए कि अगर आप ऐसे करेंगे तो आपके जितने नंबर ऑफ थ्रेड उतनी एड्रेस स्पेस लग जाएगी। लेकिन यहाँ पे क्या बहुत सारी थ्रेड को एक ही एड्रेस स्पेस में रखने की कोशिश की जा रही है, जिससे फायदा है आपका, स्पेस बच रहा है। तो इसलिए ध्यान से देखें इस डेफिनेशन को, जिसके अंदर ज्यादा वो होते हैं उसको लाइट वेट बोला जाता है, मतलब light weight, weight in terms of memory. बहुत सारे थ्रेड एक ही, मतलब तीन लोग हैं एक ही मोटरसाइकिल पे जाएंगे तो कम पेट्रोल लगेगा। तो कहने का मतलब ये है कि तीन थ्रेड जो है वो एक ही सिंगल एड्रेस स्पेस पे अगर पॉइंट आउट करें, that is what we call light weight process. वहीं एक आदमी एक ही कार के अंदर, एक ही बस के अंदर जाएगा जिसमें कैपेसिटी और भी लोगों की थी, तो वो हो गया हैवी वेट, वो हो गया हैवी वेट। वही कार से तो बड़े लोग जाते हैं ना, हैवी लोग जाते हैं, तो जाहिर सी बात है वो हैवी वेट हो गया। तो ये हो गया ट्रेडिशनल तरीका। अब हो है क्या कि यहाँ पे जो प्रोसेस होती है उसके अंदर मल्टीपल Threads होते हैं कंट्रोल करने के लिए। अब एक टाइम में एक से अधिक भी जो हो सकते हैं वो प्रोसेस कर सकते हैं। अब डिफरेंस क्या है इन दोनों के अंदर, जो आप उसको समझने के लिए इसका एक एग्जाम्पल देखना पड़ेगा। खैर, हम बहुत सारे सॉफ्टवेयर पैकेजेस जो होते हैं वो आजकल नए नए जो डेस्कटॉप्स आ रहे हैं उसके अंदर रन कर रहे हैं और ये multi threading ही इस्तेमाल करते हैं आजकल के। सिंगल थ्रेडिंग तो अब खैर बंद ही हो गई, इसलिए इसको टिपिकल कहा जाता है पुराने ज़माने की ऑर्थोडॉक्स। यहाँ पे कोई एक एप्लीकेशन जो होगी वो इम्प्लीमेंट की जाएगी और वो किसी एक सेपरेट प्रोसेस को पॉइंट आउट करेगी, but it may have several thread. मैं इसे एग्जांपल लेता हूँ, जैसे मान लीजिए आप वेब ब्राउजर यूज कर रहे हैं कोई सा भी, आपने गूगल क्रोम जैसे खोला है या उसमें कई सारे Threads होंगे, मैं आपको दिखाता हूँ कौन कौन से। पहले नंबर पे होगा जो आपको कोई इमेज डिस्प्ले कर रहा है उस वाला थ्रेड, या फिर कोई टेक्स्ट दिखा रहा है जो वेबसाइट पे, कोई भी आपने वेबसाइट जिस पे भी आपने पिंग करा है वो वाला थ्रेड, और वहीं एक थ्रेड और होगा जो कि नेटवर्क से डेटा को फेच कर रहा होगा। मान लीजिए आप एम एस ऑफिस खोलते हैं, आपने एम एस ऑफिस खोला, एम एस ऑफिस में एक थ्रेड ऐसा होगा जो कि आपको दिखा रहा होगा, वो स्क्रीन दिखा रहा होगा, इसे बोलेंगे ये ग्राफिक डिस्प्ले बोलेंगे। और एक थ्रेड जो होगा वो इस इंतजार में लगा होगा कि हमारा एंड यूजर अब कौन सा की स्ट्रोक दबाने वाला है, क्योंकि वो भी तो थ्रेड रखना है ना ख्याल में। और एक थ्रेड वो भी होगा जो कि देख रहा होगा कि फिलहाल ग्रामर जो है आप टाइप कर रहे हो, ग्रामर चेकिंग वाला थ्रेड जो है वो भी स्पेलिंग एंड ग्रामर चेकिंग। आप देखना नॉर्मली वर्ड में अगर आप कुछ नहीं डालो तो वो भी है ना ऐसे लाल ऐसे करके छोटी सी एक लाइन बना देता है अगर आपने कोई स्पेलिंग मिस्टेक करी है। आजकल तो खैर टूल्स भी आ गए उसके, ग्रामरली और न जाने कौन कौन से, लेकिन आप नॉर्मली वर्ड में अगर जाएंगे तो ऐसे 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 अंडरलाइन करता है। अगर आपने कहीं कुछ गलती से अगर स्पेलिंग मिस्टेक एक आध शब्द की कर दी तो, मैसिव कोई मिस्टेक करी है तो वो इतनी हेल्प नहीं कर पाएगा, लेकिन छोटी मोटी गलतियों को वो खुद ही सही कर देता है और एक आध दो गलतियों को बोल देता है कि भाई you may take suggestions, मतलब आप इस सजेशन को लेके हम सजेस्ट कर रहे हैं आपको, आप ऐसा कर लें। तो ये जी क्या है कि है तो एक प्रोसेस वर्ड की, एक आपने डॉक फाइल खोली, प्रोसेस खोली, वर्ड खोला, एम एस ऑफिस खोला, वर्ड दिखा, लेकिन वो थ्रेड अपने साथ तीन तीन चार चार लेके आ गए। जैसा कि प्रोसेस के साथ होता है कि प्रोसेस आपस में इंडिपेंडेंट होती है, थ्रेड के साथ वो मसला नहीं है। थ्रेड आपस में इंडिपेंडेंट नहीं है। थ्रेड के साथ बाउंड्री कंडीशन क्या है कि थ्रेड जो है वो एक ही एड्रेस स्पेस के अंदर होती है। और जैसे मान लीजिए तीन थ्रेड हैं, T one, T two, T three, तो वो उनका जो एड्रेस स्पेस होगा, अगर वो तीनों एक ही प्रोसेस से उठ के आई हैं तो उनका एड्रेस स्पेस एक ही होगा। इसका मतलब वो सेम ग्लोबल वेरिएबल शेयर करेंगे तीनों के तीनों। अब यहाँ पे हर एक थ्रेड जो है वो हर एक मेमोरी स्पेस के अंदर within the process address space वो एक दूसरे का डेटा ले सकता है। मतलब तीन थ्रेड है और तीनों एक दूसरे का मेमोरी यूज कर सकते हैं, लेकिन वो तीनों एक दूसरे का ही कर सकते हैं, बस इसके आगे नहीं कर सकते। और वो एक दूसरे का रीड भी कर सकते हैं, राइट भी कर सकते हैं और कंप्लीटली वाइप आउट भी कर सकते हैं, खत्म भी कर सकते हैं। ये थ्रेड की खासियत होती है कि थ्रेड आपस में भी ये काम कर लेता है कि एक दूसरे का एड्रेस स्पेस में से जो मेमोरी है उसको डिलीट भी कर सकता है। कोई प्रोटेक्शन नहीं है इसके अंदर, प्रोसेस के साथ ये नहीं था। तो यहाँ पे पहली बात तो अगर देखा जाए कि ऐसा कोई प्रोटेक्शन है नहीं, वो क्यों नहीं है उसका रीजन ये है कि उसका बनाना बहुत पॉसिबल ही नहीं है और ऐसा कोई ज़रूरत आने भी नहीं वाली, कभी ऐसा ज़रूरत आने भी नहीं वाली, क्योंकि ज़्यादातर थ्रेड जैसा आमतौर पर करते नहीं है। उनकी स्पेस जो है वो जो डिलीट होती है, वाइप आउट होती है, वो किसी इंस्ट्रक्शन के थ्रू ही होती है। अलग अलग तरह की प्रोसेस होती हैं और सारे के सारे के प्रोसेस के अलग अलग तरह के यूजर होते हैं और जो कि एक दूसरे से शायद मेरे ख्याल से होस्टाइल हो सकते हैं, मतलब एक दूसरे के दुश्मन हो सकते हैं। मतलब one process can kill another process, तो ये पॉसिबल है। अगर आप मान लीजिए कोई प्रोसेस है जो कि हमेशा सिंगल ओनर से ओन की जा रही है, तो प्रेज्यूमेबली ऐसा देखा जाता है कि उसके मल्टीपल थ्रेड्स बन जाते हैं और ये आपस में कॉपरेट करके चलते हैं। मतलब थ्रेड्स के बीच में बहुत कमी से लड़ाई देखी है, अगर डिफरेंट यूजर्स के भी हैं तो भी, लेकिन अगर प्रोसेस है तो डिफरेंट यूजर की शायद मेरे ख्याल से उसमें गड़बड़ हो सकती है। अब अगर बात करें हम कि एड्रेस स्पेस को शेयर करने वाली बात है, तो जितने भी थ्रेड है वो तो क्या सेम सेट को फॉलो कर लेते हैं कि ठीक है साहब, open file, child process, alarm, signal फिग्नल, जितने भी चीज़ें हैं वो सारे हम कर लेंगे साहब, ठीक है। लेकिन जो भी आइटम अभी आपको दिख रहे हैं स्क्रीन पे, ये आइटम जो है, ये प्रोसेस वाले आइटम अगर आप देखेंगे तो ये सारे के सारे ऐसे नहीं है कि एक दूसरे को शेयर करने दें डेटा को। हाँ, ये बात अलग है कि अगर आप ट्रेडिशनल प्रोसेस के ऊपर बात करो तो ट्रेडिशनल प्रोसेस के अंदर क्या होता था कि एक थ्रेड होता था जो कि सेवरल स्टेट से गुजरता था। तो जैसे प्रोसेस गुजरता था running, block, ready, terminate state से, वही हाल इसका भी है, थ्रेड का भी है। थ्रेड भी इन सारी सूरतों से गुजरता है, इन सारे स्टेट से गुजरता है। रनिंग स्टेट में रहता है कोई थ्रेड, कोई ब्लॉक में रहता है, कोई रेडी में रहता है, कोई टर्मिनेट में रहता है। तो थ्रेड जो कि सीपीयू अभी फिलहाल करंटली यूज कर रहा है उसको हम बोलते हैं एक्टिव, और जो थ्रेड ब्लॉक हो जाते हैं उनको हम अनब्लॉक करने के लिए कोई ना कोई इवेंट का इंतजार करते हैं या फिर उसको अनलॉक कर देते हैं, अनब्लॉक कर देते हैं। तो ब्लॉक्ड इवेंट भी होते हैं, ब्लॉक थ्रेड भी होते हैं सॉरी।
और आपके एक्टिव जो थ्रेड हैं वो भी होते हैं जो कि अभी फिलहाल करंटली यूज़ कर रहे हैं। अब ये तो हुई बात कॉन्सेप्ट ऑफ थ्रेड का, लेकिन इसके अंदर जो वैरायटी आती है वो आती है इसका टाइप्स की, कौन कौन सी टाइप के थ्रेड होते हैं। उसके बाद इसके अंदर आएगा कि प्रोसेस और थ्रेड के बीच में comparison. Thank you so much.